नमस्कार दोस्तों दोस्तों कैसे हो? दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे पेड़ के बारे में बताने वाला हूँ जिसका नाम है इस इस का फल जो होता है उसको आंवला कहते हैं और आंवले का पेड़ होता है। तो आंवला जिसके ऊपर लगता है, आप देख सकते हैं इसके ऊपर आंवले लगे हुए हैं छोटे छोटे आप देख सकते हैं ऊपर आपको दिखाई दे रहे होंगे। इसके बाद हमने इस आंवले को ऊपर से उतारना है और इसका हमने अचार बनाना है। तो दोस्तों आंवले का जो अचार होता है बहुत ही टेस्टी टेस्टी होता है और पौष्टिक होता है। तो दोस्तों आंवले का अचार बनाने के लिए हमने इस आंवले को नीचे उतारना है। हमने टहनियों को नीचे उतार लिया है और टहनियों के ऊपर जो भी आंवले हमने यहाँ से, ये देखो, ये आप देख सकते हैं, ये हमने टहनियाँ काट कर आंवले इसके ले लिए हैं। तो दोस्तों नीचे का आंवला नहीं इकट्ठा करना आपने इस चीज़ का, अगर आपने ऊपर से टहनी काटी है तो उससे जो नीचे ताज़ा आंवला वो लेना है। तो जो नीचे गिरा हुआ आंवला वो आपने नहीं उठाना है, क्योंकि नीचे वाला कई बार क्या होता है ख़राब हो जाता है, जिसका कारण अचार ख़राब हो सकता है आपका। दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं कि आंवले का जो अचार जो होता है बहुत ही टेस्टी होता है और पौष्टिक होता है। तो दोस्तों आंवले के अंदर जो विटामिन सी होता सी होता है वो भरपूर मात्रा में होता है, इसलिए गर्मियों में अगर लू चल रही होती है तो उस टाइम अगर आंवले के अचार को या मुरब्बा आप डेली खाते हैं, एक आंवला पूरा दिन, वो आपकी गर्मी को बिल्कुल ख़त्म कर देता है। तो इसलिए आंवले का आप अचार का अचार को खाएं, जिससे आपको गर्मी भी बहुत कम लगेगी और विटामिन सी भी आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। दोस्तों मैं बता दूं कि आंवले के अंदर 99% विटामिन होते हैं, क्योंकि ये जो बहुत ही पौष्टिक और नेचुरल फल है, ये हर जगह पाया जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आप सीखोगे कि हम आंवले का अचार कैसे बनाते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं ये आंवले का पेड़ है, हमने आंवले से हमने आंवले के पेड़ से हमने आंवला उतार लिया है नीचे। मैं अभी आपको बताऊंगा, ये देखो, तो ये आंवले हैं, देख सकते हैं, और हमने ये इकट्ठे कर लिया। हमने दो तीन किलो बनाना है, क्योंकि जिससे हमारा पूरा साल चल जाए। अगर ज़्यादा साथ में मुरब्बा भी बनाएंगे तो दोस्तों जो बाकी वृद्धि होगी वो आपको मैं घर में जाकर बताऊंगा। तो दोस्तों अभी आपको बता रहा हूँ, इसमें आप देख सकते हैं आंवला मैं कहाँ से लाया हूँ। घना जंगल है, रास्ता बिल्कुल नहीं है। देख सकते हैं इस रास्ते से मैं आया हूँ और ऊपर मैंने इसी रास्ते से जाना है। और दोस्तों देख सकते हैं सामने ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, घना जंगल है। तो इस जंगल में बाघ वगैरह भी होता है, इसलिए जंगल के अंदर अकेले न जाए। तो दोस्तों देख सकते हैं जैसे दोस्तों पहाड़ों के अंदर हर चीज़ जो होता है, हर प्रकार की यहाँ पर जड़ी बूटी पाई जाती है। तो आंवला भी एक प्रकार की जड़ी बूटी है। अगर आपकी नज़र कमज़ोर है तो आम आप आंवले का सेवन करिए। अगर आपके बाल टूट रहे हैं तो आ, आप आंवले का सेवन करिए। अगर आपके शरीर में विटामिन सी की कमी है तो आप आंवले का सेवन करिए। तो दोस्तों आंवला जो होता है काफ़ी चीज़ों के लिए पौष्टिक होता है। तो दोस्तों इसका अचार आप सभी ने ज़रूर खाना है और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को भी लाइक करना है। तो दोस्तों तब तक वेट करें।
दोस्तों, आज हम बताएँगे कि आपको आंवले का अचार बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है। तो दोस्तों, आंवले तो हम पेड़ से तोड़ कर ले आए हैं। तो अब हमने आंवले को क्या करना है, पानी, ये चूल्हा है हमारा देसी चूल्हा, और इसमें हमने क्या करना है, ये हमने ऊपर बर्तन रखा है, बर्तन में हमने पानी डाल रखा है। तो दोस्तों, इस गर्म पानी के अंदर हमने इसको डाल देना है और इन सभी आंवलों को उबालना है। तो दोस्तों, अभी हम आंवलों को डालते हैं। तो दोस्तों, ऐसे उबालने के बाद जो है, जैसे थोड़ा ये फट जाते हैं, जब ये फट जाएगा बिल्कुल थोड़ा सा, जैसे जब भी उबलेगा तो मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा इसमें, तो उबल जाता है। तो उसके बाद आपने इसमें क्या करना है, इसको पानी, इसके पानी को नितार देना है और इसको धूप में सूखने के लिए रख देना है थोड़ी देर के लिए। तो दोस्तों, ऐसे ही जो होता है आंवलों का जो मुरब्बा होता है, तो मुरब्बा भी ऐसे ही पानी में इसको उबाला जाता है। तो दोस्तों, ये मुरब्बा है, आप देख सकते हैं, ये हमने सेम बनाया था, बहुत अच्छा टेस्टी है। और ये जो है अब हम बना रहे हैं अचार। तो अचार के लिए क्या करना है, सभी ने ध्यान से देखना है। आंवले ला, अपने आंवले ले आने हैं, ये पहाड़ी आंवला है, तो काफ़ी टेस्टी और पौष्टिक होता है। उसके बाद आपने इसको गर्म पानी में उबालना है। और दोस्तों, इसके बाद में जो भी होगा आपको इसके आगे बताऊंगा, तब तक आप वेट करें। तो दोस्तों, हमने आंवले को उबाल दिया है, ये आप देख सकते हैं। जैसे ये आंवला अब उबल गया है और उबल कर आपने दोस्तों जब मुरब्बा बनाना होता है तो मुरब्बा बनाने के लिए आंवला थोड़ा थोड़ा इससे कम उबालना है कि फटे ना हो। और जब अचार बनाना होता है तो अचार बनाने के लिए हमने क्या करना होता है, इस आंवले को जैसे अब ये पूरा फट गया है तो इसकी हमने क्या करता है, इसको हमने इसके बाद इसको धूप में रखना है कि सूख जाए, इसका जो पानी निकल जाए, और उसके बाद हम इसमें तेल लगाएंगे, मसाला डालेंगे। तो दोस्तों, आंवला जब उबल जाता है तो जैसे ये फट जाता है तो ये अचार के लायक हो जाता है। तो दोस्तों, अब तब तक वेट करें और उसका आगे वीडियो देखें। दोस्तों, आपने देखा कि जो हमारा तेल है वो गर्म हो रहा है और उससे धुआं निकला, तो हम इस गैस को भी बंद कर देते हैं। तो गैस को हमने बंद कर दिया। सबसे पहले तो हम डालेंगे जीरा। तो दोस्तों, जीरा डाल रहा हूँ मैं। तो जीरे को भूनना है अच्छी तरह से। उसके बाद आपने इसमें नमक भी डालना है।
उसके बाद आपने इसमें हल्दी डालना है। दोस्तों, नमक और मिर्च जो है अपने अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है। और मिर्च मिर्च भी ज़्यादा तेज़ नहीं डालनी, क्योंकि ज़्यादा मिर्च होगी तो आपसे ये खाया नहीं जाएगा। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है। और अभी छेड़ देते हैं हम। हमने गैस को बिल्कुल बंद कर दिया। अब हमने इसी को इसी के बीच में धीरे धीरे इसको इसी से पकाना है, क्योंकि ये तेल गर्म हो गया है। और जैसे ही तेल हमारा ठंडा हो जाएगा तो हमने तेल के बीच में इसको और इसमें आपने डालना है, अगर सरसों है तो सरसों का आपने ग्राइंडर उसको वो कर लेना है। मशीन इसके ग्राइंडर मशीन से आपने उसको बारीक कर लेना है, या आप साबुत भी डाल सकते हैं। मैंने तो साबुत डाला है, क्योंकि साबुत से क्या होता है कि आपको खाने में भी थोड़ा आनंद आता है और चबाने में मज़ा आता है। दोस्तों तो आप सीख रहे हैं कि ये सर आंवले आंवले का achar जो होता है, avle ka achar kaise बनाया जाता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को like करना है और चैनल को subscribe करना है। इसको क्या करना है, आपने अभी थोड़ा ये तेल गर्म है, अगर तेल थोड़ा वो हो जाता है, अगर कच्चा रहता है आपने फिर भी इसको थोड़ा गर्म कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने आंवले को ऑलरेडी सुखा दिया था और इसके अगर चाहे तो आप गुठली भी निकाल सकते हैं, मगर गुठली के साथ खाने का achar का जो टेस्ट होता है वो डिफरेंट होता है, इसलिए मैं गुठली के साथ ही खाना प्रेफर करूँगा, क्योंकि अगर आप बिना गुठली से खाओगे तो आपको achar का आनंद नहीं आएगा। अगर आप गुठली के साथ खाओगे तो बिल्कुल आप achar का आनंद ले सकते हो। तो दोस्तों अभी हमारा जो मसाला है वो आप देख सकते हैं हो गया है। तो अब हमने क्या करना है, अब हमने इसको इसमें डालना है। तो दोस्तों हमने इसमें सारा हिलाना है इसको अच्छी तरह से, क्योंकि इसके अंदर मैंने तेल डाल दिया है, तेल को गर्म कर दिया है। अब हमने इसके अंदर मिलाना है। दोस्तों आपने देखा कैसे हमने इसके अंदर ये डाल दिया है। अब हमने हर इसके अंदर मिलाना है जिससे ये ख़राब ना हो। दोस्तों इसके अंदर आपने सरसों, जीरा, जो भी आप मसाला इसके अंदर डालना चाहते हो भून कर इसमें डाल सकते हैं, जिससे आप इसका achar का आनंद ले सकते हैं।
तो दोस्तों अभी अब इसको हम मिलाएंगे धीरे धीरे से। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये आंवले का अचार है। आज आपने सीखा कि आंवले का अचार कैसे बनता है। तो दोस्तों हमारा जो आंवले का अचार है वो बनकर तैयार हो गया है। अब इसको आप थोड़ी देर के बाद इसको खाना भी खा, खा भी सकते हो। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना कि जितना ज़्यादा अगर सरसों का तेल होगा इसमें तो ये उतना ही आपका जो अचार है चलता है। और अचार कम, अगर सरसों का तेल कम हो, एक चीज़ का ध्यान और भी ध्यान रखना है अपने, जब भी अचार निकालना तो गीला बर्तन ना हो, गीला चम्मच ना हो, गीला हाथ ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो दोस्तों अब आप अचार का आनंद ले सकते हैं और हमारा अचार बनकर तैयार हो गया। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।